Hi everyone, Har Har Mahadev. Summer season start हो चुका है। एकदम से इतनी ज़्यादा गर्मी होने लगी कि लगता है जून का महीना आ गया हो। तो मैंने सोचा क्यों ना इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करूँ
How I am going to prepare myself for summer. मैं कैसे summer reset करने वाली
कैसे छोटी छोटी चीज़ों में अपनी लाइफ में इनकॉर्पोरेट करने वाली हूँ ताकि मैं समर्स को टैकल कर सकूँ और अपने आप को प्रिपेयर कर सकूँ इस summer सीजन के लिए। So yeah let's start it. जैसे अप्रैल में हमारे स्कूल में न्यू सेशन स्टार्ट हो जाता है, वैसे ही अप्रैल के महीने में एक नया सीज़न भी स्टार्ट हो जाता है, summer सीज़न स्टार्ट हो जाता है। हम सर्दियों से गर्मियों की तरफ जाते हैं और बिल्कुल भी मन नहीं करता मेरा तो, मेरे को तो गर्मियाँ बिल्कुल भी पसंद नहीं है। बट कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो करना मेरे को पसंद है, summer के लिए खुद को तैयार रखना। तो हम कैसे कर सकते हैं वो सब, वो सभी मैं आप सभी के साथ आज शेयर करने वाली हूँ।
हरियाणा
हरियाणा, राजस्थान, पंजाब साइड इस टाइम गर्मियों के लिए अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर देते हैं लोग सभी। और जो गरम गरम गुदड़े बिछाए हुए होते हैं खाटों पे, जो हमें गर्म रखते हैं, उनको उठा के रख देते हैं और दरिया बिछा लेते हैं। दरिया नीचे से ठंडी रहती है तो जब हम इन पर सोते हैं तो हमें ज़्यादा गर्मी नहीं लगती है। तो अभी यहाँ पे दरी बिछाई हुई थी और इसके ऊपर एक सूती चादर लाइट कलर वाली बिछा देते हैं, क्योंकि आपको पता है डार्क कलर्स हीट को अपनी तरफ खींचते हैं, बट लाइट कलर्स ऐसा नहीं करते हैं। लाइट कलर जब हम पहनते हैं तो हमें कम गर्मी लगती है और जब खाट पे बिछाते हैं तो वो भी कम गर्म होती है। इसलिए हम इस तरीके से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। एंड देखिए ये बिल्कुल रेडी हो चुका है हमारी खाट summer के लिए, जो कि इतनी ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो अब यहाँ पे बैठ के हम आराम से अपनी समर्स को इंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि गर्मियाँ तो देखो लगेंगी, बट थोड़ी बहुत अपनी तरफ से प्रिपरेशन तो स्टार्ट कर सकते हैं हम। इसके बाद बारी आती है इन कंबलों को रखने की। देखिए रज़ाइयाँ तो हम रख देते हैं फरवरी मार्च के महीने में, बट अप्रैल के महीने तक हम कंबल अपने पास रखते हैं। लेकिन अप्रैल के महीने में हम इनको भी उठा के रख सकते हैं और फिर ये चीज़ ओढ़ते हैं, दूसरी खेस होते हैं, इनको हम खेस बोलते हैं। और उन सभी कंबलों को उनकी जगह पर रख देते हैं, क्योंकि कंबलों में ज़्यादा गर्मी लगती है और उतनी गर्मी वाली बात अब रही नहीं। इस टाइम पे जो चींटियाँ होती है वो अपने घर से बाहर निकल आती हैं और वो हमारे किचन में हर जगह पे चींटियाँ ही चींटियाँ हो जाती हैं और हमारे खाने में घुस जाते हैं। इसलिए इसके लिए ज़रूरी है आप लक्ष्मण रेखा या फिर हल्दी छिड़क सकते हैं। हल्दी से भी चींटियाँ वहाँ से भाग सकती है, लेकिन यहाँ पे मैं लक्ष्मण रेखा का यूज़ कर रही हूँ। लक्ष्मण रेखा लगाने के बाद चींटियाँ इसको क्रॉस कर ही नहीं पाती और हमारा खाना बिल्कुल सेफ रहता है। इसलिए मैं पूरे किचन में जहाँ जहाँ पे खाना रखा हुआ है वहाँ वहाँ पे लगाऊंगी। बाकी जगह पे तो चाहे थोड़ी बहुत चींटियाँ आ जाएँ, उसको उनको भी घूमने की जगह चाहिए होती है, इसलिए उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट खाने में आ जाती है तो वो ज़्यादा गलत हो जाता है। इसलिए यहाँ पे मैं इस तरीके से आराम से ये लक्ष्मण रेखा लगा रही हूँ।
अब बारी आती है अपने गर्म कपड़ों को बेड में रखने की और अपने जो गर्मियों वाले कपड़े हैं उनको अच्छे तरीके से सेट करने की, summer के लिए खुद को तैयार करने की। तो अभी ये थोड़े बहुत ही कपड़े मैंने रखे हुए थे, बाकी तो मैंने रख दिए थे, बट ये कुछ कपड़े रखे हुए थे क्योंकि बीच बीच में कभी कभी ठंड हो जाती अब इतनी ठंड तो रही नहीं कि हम गर्म गर्म कपड़े पहन सके, अब तो बिल्कुल गर्मी आ चुकी है।
बट
तो मैं फटाफट से इन सभी कपड़ों को बेड में रख देती हूँ और फिर summer के लिए अपने जो घर पर कपड़े पहनती हूँ, कॉलेज में कपड़े पहनती हूँ, उन सभी को उनके जगह पर रखूँगी। हम अपने बिजी शेड्यूल में से थोड़ा बहुत टाइम तो निकाल सकते हैं अपने लिए, थोड़ी बहुत ऐसी प्रिपरेशन कर सकते हैं। इन छोटी छोटी चीज़ों से हमें लगता है कि हाँ हम अब अच्छे तरीके से रेडी और हम और ज़्यादा प्रोडक्टिव रह पाएंगे summer में।
इसलिए
इसलिए थोड़ा बहुत टाइम तो आप सभी भी निकालिए अपने लिए, थोड़ा बहुत अपना summer reset कीजिए।
जिन जिन चीज़ों की आपको summer में ज़रूरत पड़ने वाली है उनको एक आराम से रख दीजिए अपनी अपनी जगह पे और सोच लीजिए कि इस दिन आपको क्या करना है। summer के मंथ के लिए अपना प्लान बना लीजिए कि summer में हमें क्या क्या करना है। देखिए सर्दियों में दिन छोटे होते हैं लेकिन गर्मियों में बहुत ज़्यादा बड़े दिन हो जाते हैं, तो इस टाइम पे हम और ज़्यादा काम कर सकते हैं। तो अपने डेज़ को इस तरीके से प्लान कर लीजिए कि इन summer के बड़े बड़े दिनों में भी आप अच्छे तरीके से प्रोडक्टिव रह सकें।
अपने पहनने के लिए गर्मियों के सभी कपड़े तो आराम से रख दिए हैं मैंने अलमीरा में, कॉलेज जाने वाले भी सब कुछ अच्छे तरीके से सेट कर दिया है। अब बारी आती है थोड़ी बहुत क्लीनिंग करने की गर्मियों के लिए। तो गर्मियों के लिए क्या सोच सकते हैं आप, हमें क्या क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, सबसे ज़्यादा किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है? तो आज मैं उसी चीज़ की क्लीनिंग करने वाली हूँ जिसके बिना हमारा गर्मियों में काम चल ही नहीं सकता, वो चौबीस सौ घंटे चलता रहता है। तो वो है हमारा फ्रिज। और फ्रिज के ऊपर तो हमारे यहाँ तो सब कुछ रख देते हैं। अभी यहाँ पे हैप्पी बर्थडे वाला टैग रखा हुआ था और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें, मेरी फ़ोटोज़ तक रखी हुई थी स्कूल वाली, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें रख देते हैं। तो फिर इसको अब काम है इसको अच्छे तरीके से क्लीन करने की। मैंने सभी ऊपर वाला पहले तो नीचे से उतारा और फिर सर्फ वाले पानी में मतलब थोड़ा बहुत ये कपड़ा भिगोया और इसको अच्छे तरीके से क्लीन किया। Because गर्मियों में मैक्सिमम टाइम्स हम गेट खोल के ही रखते हैं और फिर वहाँ पे बहुत ज़्यादा डस्ट आ जाती है और फ्रिज बिल्कुल साइड में रखा हुआ है गेट के, तो डस्ट आनी तो यहाँ पे बनती है। इसलिए आज मैंने सोचा कि अच्छे तरीके से अपनी फ्रिज की क्लीनिंग करते हैं, summer के लिए इसको भी रीसेट करते हैं क्योंकि अब ये पूरे दिन चलने वाला है, इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें रख पाएंगे हम। इसलिए मैं फटाफट से अपने फ्रिज की क्लीनिंग करने के लिए आ जाती हूँ और फटाफट से लग जाती हूँ अपने काम पे। अब आप में से कई सोच रहे होंगे कि हम तो स्कूल में जाते हैं, हम तो कॉलेज में जाते हैं, इतना सब काम कैसे कर सकते हैं? तो कोई बड़ी बात नहीं, आप थोड़ा बहुत टाइम निकाल के ये सब काम कर सकते हैं। दो घंटे के अंदर सारा काम हो सकता है अगर आप चाहें तो करना, because इन चीज़ों को करने से आपको खुशी भी महसूस होगी और ज़्यादा फ़ोन स्क्रॉल करने से अच्छा है आप थोड़ा बहुत अपनी summer के लिए तैयारी कर सकते हैं, मैं तो ये मानती हूँ। सबसे पहले तो मैंने सर्फ के पानी से अच्छे तरीके से इसको साफ़ किया और फिर सर्फ वाले कपड़े को अच्छे तरीके से साफ़ करके फिर इसको साफ़ कपड़े से भी पूरे अच्छे तरीके से फ्रिज को पहुँच देंगे, क्योंकि सर्फ सर्फ वाले कपड़े से तो काम चलने नहीं वाला।
तो अब सर्फ वाला काम हो चुका है, अब साफ कपड़े से इसको अच्छे तरीके से दोबारा से पूंछ रही हूँ।
By safely and effectively removing soil, germs and other contaminants, they help us to stay healthy, care for our homes
and make our surrounding more pleasant. अब देखिए, फ्रिज में तो हम अपना खाना भी रखने वाले हैं गर्मियों में, और बहुत सारी पानी की बोतल्स भी रखी जाएंगी और बहुत सारा खाना भी रखा जाएगा। तो इस फ्रिज का साफ़ होना तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, बट मैक्सिमम मैंने देखा है कि फ्रिज की ओर ध्यान ही नहीं दिया जाता। बट अगर आपके पास टाइम है, अगर आप टाइम निकालना चाहते हैं तो आप अपने फ्रिज को अच्छे तरीके से साफ़ कीजिए, क्योंकि एक यही है जो पूरी गर्मी हमारा साथ देगा, हमें गर्मी से बचने में थोड़ी बहुत हमारी हेल्प करेगा। तो इस तरीके से इसको आप क्लीन जरूर रखिए। और देखना, जब आपके आसपास की चीज़ें क्लीन एंड ऑर्गेनाइज रहती है तो आपका स्टडी में और अपने काम में और ज़्यादा मन लगेगा और आप पूरा दिन प्रोडक्टिव फील करेंगे। बट अगर आपकी चीज़ें बिल्कुल भी साफ नहीं रहती और बिल्कुल भी ऑर्गेनाइज नहीं रहती है तो आपके पूरा दिन आलस चढ़ा रहेगा। और गर्मियों में तो ये देखो पूरा दिन ही आलस रहता है। बट ये सारी चीज़ अगर कर सकते हो आप तो आपका थोड़ा बहुत आलस कम हो सकता है, और अगर नहीं कर सकते हो तो देखिए आलस आपका बढ़ने ही वाला है।
और जब हम क्लीन इन्वायरमेंट में रहते हैं तो हमारा मन भी खुश रहता है ना, हम ज़्यादा चिड़चिड़ करते हैं। और गर्मियों में हमें ज़्यादा गर्मी भी लगेगी और इसकी वजह से हम ज़्यादा चिड़चिड़ भी करेंगे तो घर में लड़ाई होगी। इसके बाद बारी आती है अपने खिड़की दरवाजे क्लीन करने की। गर्मियों में मैं तो मोस्ट ऑफ द टाइम अपने खिड़की दरवाजे खोल के रखती हूँ, क्योंकि थोड़ी बहुत हवा आ जाती है, वरना पूरे बंद कमरे में तो बिल्कुल उमस हो जाती है और इतनी ज़्यादा गर्मी होने लग जाती है। थोड़ी बहुत हवा पास होनी तो चाहिए, इसलिए मैं अपनी खिड़की दरवाजे खोल के रखती हूँ। और हरियाणा जैसे राज्य में जहाँ पे इस टाइम पे गेहूँ आ रही होती है, तूड़ी आ रही होती है, भैंसों का जो चारा होता है, और मतलब इतनी ज़्यादा हवा में डस्ट हुई होती है कि वो घरों में बिल्कुल अच्छे तरीके से आंधी के रूप में आती है, तो डस्ट तो इन पे के ऊपर आना नॉर्मल सी बात है। और आजकल वही टाइम चल रहा है, तो आजकल हमारे यहाँ पे अभी दो तीन दिन पहले गेहूँ आई थी और आज तूड़ी आ रही है, मैं आपको बता देती हूँ। इसलिए यहाँ पे बिल्कुल सफाई करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती है। और अपने खिड़की दरवाजे जब क्लीन रहेंगे तो इनमें से अच्छी अच्छी हवा आएगी और हम गर्मियों में थोड़ी बहुत खुद के साथ अच्छा टाइम स्पेंड कर पाएंगे।
इसलिए मैं तो अब थोड़ी बहुत अपने स्टडी रूम की सफाई करूँगी, बाकी घर की ड्यूटी बहन को दी हुई है और यहाँ की ड्यूटी मेरी है। तो फिर मैं फटाफट से इस रूम की सफाई कर देती हूँ, क्योंकि मैं मोस्ट ऑफ द टाइम इसी रूम में रहती हूँ। अब जब गर्मियों में खिड़की दरवाज़ों पे डस्ट आ सकती है तो हमारी स्किन तो क्या बात है, हम तो पूरा दिन उछलते कूदते रहते हैं, खेलते वेलते रहते हैं, कुछ करते रहते हैं, तो हमारी स्किन पे तो डस्ट आ ही जाती है। इसलिए अपनी स्किन का भी ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं रो मिल्क के साथ अपनी स्किन को अच्छे तरीके से क्लीन करती हूँ, अपने फेस को दिन में दो बार तो आराम से गर्मियों में।
मिल्क के साथ अपने फेस की ऐसे सफाई करने के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। Anti inflammatory properties of raw milk help relieve various skin conditions like acne, sunburn and irritation. और हाँ, इस बात का ज़रूर ध्यान रखना कि आपको ज़्यादा मिल्क वेस्ट नहीं करना, बिल्कुल थोड़ा सा मिल्क लेना है जिससे आपके फेस पे और थोड़ा बहुत हाथों पे लग सके, उससे ज़्यादा नहीं लेना है। उसको बिल्कुल आराम से रुई के साथ
अपने हाथों से बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट तरीके से अपने फेस पे लगाइए और फिर ठंडे पानी से
वॉश कर लीजिए और फिर देखना आपकी स्किन अलग ही ग्लोइंग होगी और आपको थोड़ी बहुत गर्मी से भी राहत मिलेगी और अच्छा फील होगा।
तो अब गर्मियाँ आ चुकी है तो इस चीज़ का भी आप थोड़ा बहुत अपनी स्किन का भी ध्यान रखना और थोड़ी बहुत सनरेज तो हमें लेनी है, बट इतनी भी नहीं लेनी कि हमारे पूरे फेस पे टैनिंग आ जाए, बट थोड़ी बहुत आपको लेनी है। और गर्मियों में सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है हमें ठंडे पानी की, और फ्रिज का पानी हमारी सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है, इसलिए ये देखिए मटका, मटके का पानी इतना ज़्यादा अच्छा होता है, मैं आपको क्या बताती हूँ, और साथ में इसका टेस्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। इसलिए मैंने एक मटका आराम से धो लिया है और उसको यहाँ पे जचा दिया है, क्योंकि नीचे तो मटके रखे हुए हैं बट ऊपर भी हमें मटके की ज़रूरत रहती है, तो इसलिए इसको आराम से वॉश कर लिया है। और गर्मियाँ आ चुकी है तो अब ठंडा पानी फ्रिज का पीना इतना अच्छा नहीं रहता, तो इसमें हम आराम से पानी को भर लेंगे और फिर इसका पानी गर्मियों में पियेंगे।
आप सभी को भी मैं यही सजेस्ट करूँगी कि आप फ्रिज का पानी मत पीना, क्योंकि आप बाहर से आएंगे और बाहर बहुत ज़्यादा गर्मी होगी और एकदम से आप ठंडा पानी पी लेंगे तो वो आपकी सेहत के लिए अच्छा नहीं रहेगा। आप मटके का, इसमें थोड़ा थोड़ा ठंडा पानी रहता है और उसका टेस्ट भी इतना ज़्यादा अच्छा है। मटके का पानी पीजिए और आपको अच्छा भी फील होगा।
तो अब इस तरीके से मैंने तो अपनी पूरी प्रिपरेशन कर ली है गर्मियों के लिए। अब आपकी बारी है, आप भी फटाफट से थोड़ा बहुत अपना टाइम निकाल के जुट जाइए। और अब यहीं पे करती हूँ मैं इस routine का एंड। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो like share and subscribe and Har Har Mahadev.